हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot ट्रिपल सिक्स पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं वो मंथली रीडिंग होगी और आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में बताने वाली हूँ। आपकी पर्सनल लाइफ कहीं, चाहे love life कहीं, ठीक है, बात एक ही है। मैंने आज ज़ोडिएक साइन लिया है लिब्रा। लिब्रा यानी कि Tula Rashi वालों का September माह अपनी love life या पर्सनल लाइफ के बारे में कैसा रहेगा, ठीक है। और इसके अलावा मैं आपके पार्टनर की एनर्जी देखूँगी, आपकी करंट सिचुएशन देखूँगी और आपकी एनर्जीज देखूँगी, ठीक है। तो इस तरह से मेरी रीडिंग होगी। और रीडिंग में जाने से पहले पर्सनल रीडिंग के लिए यही कहना चाहूँगी, बहुत अफोर्डेबल चार्जेस हैं। स्क्रीन पे एक नंबर आ रहा होगा, मुझे मैसेज कीजिएगा, व्हाट्सअप मैसेज करना है, ठीक है। पूरी जानकारी मिल जाएगी, बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले करंट सिचुएशन, आपकी करंट सिचुएशन क्या चल रही है, फिर हम आपकी love life के बारे में बात करेंगे, करंट एनर्जीज September माह की। ओके लिब्रा, लिब्रा यानी होता है Tula Rashi. Tula Rashi आपकी करंट सिचुएशन पर्सनल लाइफ में या love life में क्या चल रही है, ठीक है। आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, सबके लिए ओपन है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपका साइन लिब्रा है या फिर आपके पार्टनर की जगह देखना चाहते हैं तो वो तब भी आप रीडिंग देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं लिब्रा साइन की क्या रीडिंग आ रही है। करंट सिचुएशन बताइए यूनिवर्स। ऑल राइट, ओके, हम स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, तो सबसे पहले करंट सिचुएशन में है three of swords, the hermit, six of cups. मुझे ऐसा लगता है करंट सिचुएशन में आप किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा दुखी हैं, आपका मन दुखी है, हार्ट ब्रेक झेल रहे हैं। हो सकता है कोई फैमिली ड्रामा या हो सकता है कि आप दोनों में मनमुटाव है, ठीक है। किसी न किसी तरह आपका किसी बात को लेकर दिल दुखा हुआ है, आप हील कर रहे हैं उस बात को। हर्मिट मोड यानी कि चुपचाप हैं, बातचीत नहीं हो रही, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन मुझे बहुत से लोगों की दिखाई दे रही है, ठीक है। चाहते आप यही हो कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, ये जो पॉज पॉज चल रहा है आपकी सिचुएशन में, उसको ख़त्म करके आप रिकनसाइल हो जाएँ। सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी डेफिनेटली रिकन्सिलेशन को बता रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि आप टेम्परेंस का कार्ड बॉटम वाला है, आप बैलेंस चाहते हो, आप जीवन में वापस इनके साथ हील होना चाहते हो, वापस रिलेशनशिप सही करना चाहते हो, पर यहाँ पे किसी बात को आप हील करते हो या फिर बैलेंस करते हो नज़र आ रहे हो, क्योंकि आप जो है नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन या चुप हो, अपने जीवन में आप पर्सनल लाइफ को लेकर पॉज लिया हुआ है, आप कोई रास्ता खोज रहे हो, एक बीच का रास्ता निकालना चाहते हो, या फिर हर्मिट मोड मतलब आप एक वाइज डिसीजन लेना चाहते हो अपनी love life के बारे में या पर्सनल लाइफ के बारे में। इवन आप चाहते हो कि चीज़ें सुधरें, चाहते हो कि रिकन्सलेशन हो जाए आपका, ठीक है। कोई आपकी लाइफ में वर्गो हो सकते हैं, सेजिटेरियस हो सकते हैं, इवन स्टार साइन तो और भी आ जाएंगे, जनरल रीडिंग है, ओके। तो हम कर रहे हैं लिब्रा साइन यानी कि Tula Rashi की रीडिंग। आप चलिए देखते हैं कि आपके पार्टनर की September माह में क्या एनर्जीज रहेगी, फिर उसके बाद आपकी लूँगी मैं। ओके लिब्रा, लिब्रा आपके पार्टनर की एनर्जीज देख लेते हैं। लिब्रा, ओके, सबसे पहले आपकी, आपके पार्टनर की खुद की एनर्जी, टाइम टू गो, यानी कि ये इनकी खुद की एनर्जी है। आपके बारे में क्या सोचेंगे, थिंकर। आपके लिए फीलिंग्स क्या होंगी, मैंडिंग, और आप, आपके लिए एक्शन क्या होगा, मिल्क एंड हनी। और बॉटम वाला कार्ड मैं बता देती हूँ, इमेजिन। ओके, ये इंसान आपके लिए बहुत इमेजिन करने वाले हैं। और चलिए देखते हैं, टैरो से भी देख लेते हैं इनकी करंट एनर्जीज आपके पार्टनर की।
लिब्रा के पार्टनर की करंट एनर्जीज़ बताएं, एंजल्स हमें बताएं लिब्रा के पार्टनर की करंट एनर्जीज़ क्या हैं। ओके, ऑल राइट, सबसे पहले इनकी खुद की एनर्जी द व्हील, आपके बारे में क्या सोचेंगे? नाइट ऑफ पेंटिकल्स, आपके लिए फीलिंग्स क्या रहेंगी? फाइव ऑफ कप्स, एक्शन क्या होगा? वाओ, तो लिब्रा जिनके आप साथ डील कर रहे हैं वो सेजिटेरियस मुझे स्ट्रांगली लग रहे हैं। बॉटम वाला कार्ड देखिए टू ऑफ कप्स का है। वाओ, ये डेफिनेटली आपसे प्यार फील करेंगे September में। ये जो आपके पार्टनर हैं कहीं ना कहीं बैलेंस क्रिएट करेंगे। अगर आप बैलेंस करना चाहते हो तो ये भी आपके साथ बैलेंस करेंगे। ये आपको मिरर एनर्जी में देख रहे हैं, यानी कि इनके दिल में प्यार है तो ये भी आपसे प्यार करते हैं। यहाँ पे देखिए एक नई शुरुआत होते हुए नज़र आ रही है, एक दोबारा आपके रिलेशनशिप में स्पार्क आता हुआ नज़र आ रहा है। September माह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हुआ, ये कहना चाहती हूँ। यहाँ पे देखिए इनकी खुद की एनर्जी, ये किसी सिचुएशन से निकलने की कोशिश करें, यानी कि कोई पास्ट था या कोई और भी सिचुएशन है उससे निकल कर ये डेफिनेटली अनएक्सपेक्टेड चीज़ें फेवर में करना चाहते हैं, आप दोनों के फेवर में हो, ठीक है। ये आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, आप श्योर हो बट आप लॉजिकल और प्रैक्टिकल सोच रहे हो कि कहाँ तक जाया जा सकता है रिश्ते में, आगे कहाँ तक बढ़े, श्योर हो बट डेफिनेटली आप स्लो एनर्जी में चल रहे हो। इस तरह से इनको दिखाई दे रहा है आपके बारे में, आपके बारे में सोच है इनकी, ठीक है। आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं, बहुत ज़्यादा पछता रहे हैं, आपसे चीज़ें वापस सही करना चाहते हैं, किसी बात का गिल्ट है, कोई गलत डिसीजन लिया था जिसके लिए ये पछताते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन अब वापस सही करना चाहते हैं चीज़ों को, ये वापस शुरुआत करना चाहते हैं। इनके दिल में जेन्युइन प्यार है आपके साथ और मिल्क एंड हनी का कार्ड है, आपसे रिश्ते को वापस, इनका एक्शन क्या होगा, शुरुआत होगी आपके साथ और ये रिश्ते को और अच्छा करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये चाहते हैं कि आप इनकी लाइफ में लॉन्ग टर्म तक रहो, तो ये बैलेंस करके डेफिनेटली आपसे नई शुरुआत करना चाहते हैं। और ये आपके बारे में भी जानते हैं कि आप इनके लिए श्योर हो बट आप स्लो एनर्जी में चल रहे हो, ठीक है। चलिए देखते हैं कि आपकी एनर्जी क्या रहेगी लिब्रा, लिब्रा की एनर्जी बताइए, September माह लिब्रा क्या सोचेंगे, क्या फील करेंगे, लिब्रा की एनर्जी बताइए। पर्सनल लाइफ में लिब्रा खुद, खुद की एनर्जी क्या है, ट्रेजर आइलैंड लिब्रा आपकी एनर्जी निकाल रही हूँ। आप अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचेंगे, आपकी फीलिंग्स क्या रहेंगी, फ्लेक्सिबल, आपके एक्शन क्या होंगे, here and now. Okay guys, आपको कार्ड दिखाई दे रहे हैं। ओके, बॉटम वाला कार्ड बता देती हूँ वाई। आपके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे लिब्रा, लेकिन चलिए देखते हैं और थोड़े से कार्ड। लिब्रा की एनर्जीज बताइए September माह में, September माह में अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचेंगे। ओके, लिब्रा की एनर्जी, तो सबसे पहले इनकी खुद की एनर्जी मून। ओके, पार्टनर के बारे में नाइन ऑफ सॉर्ड्स, फीलिंग्स क्या रहेगी three of swords, and action क्या होंगे किंग ऑफ कप्स। देखिए मुझे ऐसा लगता है लिब्रा, यहाँ पे देखिए हैंग्ड मैन का कार्ड है, मुझे ऐसा लगता है कि आप एक बदलाव से गुजर रहे हो, आप चीज़ों को सही तो करना चाहते हो, अवेकनिंग का कार्ड है, आपको कुछ चीज़ें रियलाइज़ हो रही है, बदलाव आ रहा है आपकी स्थिति परिस्थिति में, ठीक है। अगर आपने किसी से नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन कर रखी है या फिर उन्होंने नो कॉन्टैक्ट कर रखा है तो आप इस चीज़ इस चीज़ को, इस स्थिति परिस्थिति को बदल दोगे, ठीक है। आप कहीं ना कहीं प्रेजेंट की बातों को सोच रहे हो। यहाँ पे देखिए क्या है, आप जो है इस रिश्ते में बहुत खुश थे, आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इस रिश्ते में ट्रेजर आइलैंड मानते थे, आपने अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा वैल्यू की है, ठीक है? लेकिन आप अब डरने लगे हो क्योंकि आपको लगता है कि रिश्ते में कुछ चीज़ें छुपी हुई है, कुछ चीज़ें हाइड है जो आपको पता नहीं है, ठीक है? तो आप ट्रस्ट इश्यूज़ मुझे आपके आपके साथ लग रहे हैं, ठीक है? आप अपने पार्टनर पे ट्रस्ट इश्यूज़ कर रहे हो या फिर ट्रस्ट नहीं है आपको सिचुएशन पे, ठीक है? यहाँ आपके पार्टनर के बारे में आप क्या सोच रहे हो? नाइन ऑफ़ वॉन्स आपके पार्टनर आप अपने आप को गार्ड कर रहे हैं, इनको ये लगता है कि आप एक राइट टाइम पे राइट पर्सन आ गए हो, एक अपॉर्चुनिटी के रूप में आपको देख रहे हैं, आप ये सोच रहे हो अपने पार्टनर के बारे में, ठीक है? आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं? आपकी फीलिंग्स ये रहे अपने पार्टनर के बारे में, आप जो है अपने आप को हील करके थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होकर चलना चाहते हो, यानी कि कॉम्प्रोमाइज़ आपके नेचर में है, डेफिनेटली थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करके चीज़ों को जैसे कहते हैं ना, जैसे चले वैसे ही चला रहे हैं आप, लेकिन आप हील होकर रिश्ते को सही करना चाहते हो। आपके एक्शन क्या हो सकते हैं? आपका एक्शन ये होगा किंग ऑफ कप्स, आपके दिल में प्यार होगा पर एक्सप्रेस नहीं करोगे। एक्शन में मुझे लग रहा है कि ना तो आप पास्ट की सोच रहे हो, ना इनके साथ भविष्य की सोच रहे हो। एट प्रेजेंट जो भी परिस्थितियाँ चल रही है उसमें एक बदलाव लाओगे, ठीक है? आपका कोई ना कोई एक्शन ऐसा होगा जिसके कारण आपकी स्थितियाँ परिस्थितियाँ बदल लेगी, ठीक है? या तो आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में कॉल या मैसेज करोगे, या फिर एक नई शुरुआत के लिए जैसे ये ऑफर देंगे तो आप भी रेडी रहोगे, ठीक है? लेकिन आपको लगता है कि कुछ ना कुछ राज की बात है, कुछ ना कुछ छुपा हुआ है आपसे, इस तरह से आप ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हो किसी सिचुएशन पे, ऐसा मुझे यहाँ पे फील होता है। कोई पाइसेस आपके जीवन में हो सकता है, और ये स्पाइसेस मुझे स्ट्रांगली लग रहा है। इसके अलावा सेजिटेरियस और एक्वेरियस भी कोई हो सकता है, ठीक है? तो ये स्टार साइन लग रहे हैं, तो ये ये मुझे आपकी स्टोरी लाइन है गाइज। अगर आपको कुछ भी रीडिंग मैच करती है ज़रूर बताइएगा, फॉलो ज़रूर कीजिएगा चैनल को, और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मिलती हूँ, मेरा वेट कीजिए। Thank you so much, bye bye.